जय श्री कृष्णा। आज हम बनाने वाले हैं फलाहारी व्रत में खाने के लिए mango Makhana Ice cream, जो कि बड़ी ही अच्छी बनी हुई है, टेस्टी बनी हुई है। आप भी अगर इसको बना के खाएंगे तो आपको भी ये ज़रूर अच्छी लगेगी। व्रत के दिनों में जब हमारा ठंडा ठंडा खाने का कुछ मन हो तो हम ये आइसक्रीम जमा के और खा सकते हैं। ये आइसक्रीम हमारी बहुत ही अच्छी सी बनी हुई है। ये देखिए, ये कितनी हमारी आराम से कट रही है और ये बड़ी झागदार सी बनी हुई है, जैसे कि बाजार से अच्छी सी मिलती है। तो ये आइसक्रीम हमने कैसे बनाई है और इसके लिए हमें क्या चीज़ चाहिएगी, तो आइए देखते हैं कि ये मखाना मैंगो आइसक्रीम बनाने का तरीका क्या है। सबसे पहले हम गैस पे दूध गर्म होने के लिए रखेंगे। ये मैंने 1 कप भैंस का फुल क्रीम दूध लिया है और इसको गर्म होने के लिए रख देंगे। 2 टेबलस्पून मखाना पाउडर लेंगे। ये मखाना पाउडर हमने मखानों को थोड़ा सा ड्राई रोस्ट करके और मिक्सी में बारीक सा पीस लिया है और छलनी से छान के ले लिया है। थोड़ा थोड़ा दूध डाल के इसको हम घोल लेंगे। ये मेरा बिल्कुल ठंडा दूध है, इसको घोल लेंगे। 2 टेबलस्पून मिल्क पाउडर है, इसको भी हम इसी में डाल के और अच्छे से मिला लेंगे। मिल्क पाउडर और मखाना पाउडर दोनों अच्छे से घुल गए हैं। अब हम इसको ले जाके अपने उस जो हमने दूध गर्म होने के लिए रखा है उसी में डाल देंगे। थोड़ा सा डाल देंगे, मिला लेंगे, फिर थोड़ा सा डाल देंगे और मिला लेंगे। इस मखाना पाउडर से लम्प्स नहीं पड़ते हैं जल्दी से। वैसे भी हमने अच्छे से इसको घोल रखा है। सारा मिला देंगे इसमें हम ऐसे ही। ये मिल्क पाउडर और मखाना पाउडर हमारा अच्छे से मिल गया है। हम इसमें 5 टेबलस्पून चीनी डालेंगे। बहुत ज़्यादा मीठा हो जाएगा तो आइसक्रीम जमनी मुश्किल हो जाएगी और कम रह जाएगा तो हमें टेस्टी नहीं लगेगी। ये मीठा इसमें परफेक्ट हो जाएगा। ये हमारा मखाने का कस्टर्ड बनके तैयार हो गया है। अब हम इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ये मैंने आधा कप आम काट के ले रखा है, इसको हम मिक्सी के स्पॉट में डाल के ग्राइंड कर लेंगे। ये आम हमारे ग्राइंड हो गए हैं और हमारा ये कस्टर्ड भी ठंडा हो गया है। इसको भी हम मिक्सी में इसी में डाल देंगे और इनको दोनों को मिला के अच्छे से पीस लेंगे। ये हमने मैंगो और makhana custard को मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। ये हमारा बड़ा अच्छा सा ग्राइंड हो गया है। अब हम इसको एक पॉट में डाल के फ्रिज में जमने के लिए रख देंगे।
ये आइसक्रीम हमने मिक्सी में ही अच्छे से चला के फ्लफी कर ली है। आप इलेक्ट्रिक बीटर से करना चाहें, अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर है तो आप उससे भी कर सकते हैं, लेकिन वो सबके पास कई बार नहीं भी होता, तो हम मिक्सी से भी बड़ी फ्लफी सी आइसक्रीम बना सकते हैं। अब हम इसको दो घंटे के लिए फ्रीजर में रखेंगे ढक के, ताकि इसके अंदर आइस के क्रिस्टल ना जमने पाए, नहीं तो बर्फ के क्रिस्टल क्रिस्टल से जम जाते हैं। फ्रीजर में रखेंगे इसको, दो घंटे के बाद हम फिर ग्राइंड करेंगे और ये और भी ज़्यादा फ्लफी और बिल्कुल बाजार जैसी आइसक्रीम बनके हमारी तैयार हो जाएगी। ये आइसक्रीम हमने बिल्कुल आसान तरीके से बनाई है। दो घंटे हो गए हैं हमें इस mango makhana ice cream को फ्रिज में रखे हुए। ये हमारी थोड़ी थोड़ी सी बस ठंडी हो गई है, जमी नहीं है ज़्यादा। अब हम क्या करेंगे, इसको दोबारा से एक बार मिक्सी के पोट में डालेंगे और इसको और फ्लफी बनाने के लिए थोड़ा सा ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, ये हमारी mango makhana ice cream का टेक्सचर बड़ा ही फ्लफी सा हो गया है। अब हम इसको जमने के लिए फ्रिज में रख देंगे। ये हमने अपनी सारी आइसक्रीम इस डब्बे में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम इसको थोड़ा सा एक या दो बार ऐसे कर देंगे ताकि ये प्लेन हो जाएगी ऊपर से। इसको अब हम दोबारा से किसी भी शीट से ढक देंगे ताकि इसमें आइस के क्रिस्टल्स ना जमने पाए, और इसको जमने के लिए छः घंटे फ्रीजर में रखेंगे। ये हमारी मखाना Mango Ice cream जम के तैयार हो गई है। इसको अब हम इस स्कूप की मदद से इसको अब हम सर्व करेंगे, निकालेंगे। ये देखिए, ये हमारी आइसक्रीम कितनी अच्छी सी जम गई है। इसके ऊपर थोड़ी हम टूटी फ्रूटी डाल देंगे। ये टूटी फ्रूटी भी हमने घर पे ही बना रखी है, इसलिए हम इसको नवरात्रों में भी डाल के इस आइसक्रीम पे खा सकते हैं।
ये हमारी मखाना Mango Ice Cream बनके तैयार हो गई है। ये हमारी आइसक्रीम बड़े ही आराम से कट रही है और बड़ी ही टेस्टी बनके तैयार हुई है, बिल्कुल नरम नरम जैसे कि बाजार से हमारी आइसक्रीम आती है। तो अगर आपको ये मखाना Mango Ice Cream का वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।